कालू कौआ एक बहुत अच्छा पक्षी था, पर उसकी कुंडली में तीन शादी लिखी थी। लेकिन कालू कौआ ऐसा कभी नहीं चाहता था। वह हमेशा से अपनी एक ही बीवी के साथ पूरी ज़िंदगी गुजारना चाहता था। ऐसे ही उसकी पहली मुलाकात चिंकी chidiya से होती है। चिंकी chidiya को देखते ही कालू कौआ को उससे प्यार हो जाता है और उसे अपना दिल दे बैठता है। समय यूँ ही गुजरता है और आखिरकार एक दिन कालू कौआ चिंकी chidiya को शादी के लिए प्रपोज कर देता है।
चिंकी, हम पिछले दो साल से एक दूसरे को जानते हैं। मैं जानता हूँ तुम भी मुझे उतना पसंद करती हो कि जितना मैं।
अच्छा, तो तुम सब जानते हो, तो तुम ये भी जानते होंगे कि मुझे तुमसे क्या चाहिए।
हाँ जानता हूँ, इसलिए तो मैं तुमसे इस पार्क में मिलने आया हूँ जहाँ हमारी मुलाकात पहली बार हुई थी। चिंकी, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? क्या तुम मेरी ज़िंदगी में आकर मेरी ज़िंदगी को खुशियों से भरोगी?
सच में कालू, तुम तो सब जानते हो। कालू चिंकी chidiya को शादी के लिए प्रपोज तो कर देता है, पर जब वे घर आता है तो वे देखता है कि कुछ मेहमान उसके घर आए हुए हैं। कालू कौआ घर आए मेहमानों को देखकर शांत हो जाता है और मेहमान के जाने के बाद अपनी माँ से कहता है,
माँ, ये सब कौन थे?
अरे मेरे प्यारे लाल, ये लड़की वाले थे, तुझे देखने आए थे। मैंने तुझे कहा था ना आज घर पर रुकना, तू तो पंख फैलाकर उड़ गया। फिर भी लड़की वालों ने शादी के लिए हाँ कर दी है। जब अगले ही महीने तेरी शादी रिंकी chidiya से हो जाएगी तो एक बार तो रिंकी chidiya को देखना, उसकी सुंदरता देखकर तू उसके रूप का दीवाना हो जाएगा।
पर माँ, एक बार तो मुझसे पूछ लिया होता।
कालू, मैं तेरी माँ हूँ, मैं तेरी ज़िंदगी के फैसले ले सकती हूँ। अब तेरी शादी किससे होगी और किससे नहीं, ये मैं तुझसे नहीं पूछूँगी। तू वही करेगा जो मैं चाहूँगी, और अगर तूने इस शादी के लिए मना किया तो अपनी माँ का तू मरा हुआ मुँह देखेगा।
माँ, तुम तो बेकार ही नाराज़ हो रही हो। मुझे बता देती तो मैं घर जल्दी आ जाता। मैं तो बस इतना ही कह रहा था। अब शांत हो जाओ, वरना तुम्हारा बीपी बढ़ जाएगा और तुम्हारी धमकी सच हो जाएगी।
कालू को अपनी माँ को खोना नहीं चाहता था, इसलिए अपनी माँ को सच नहीं बताता और इस शादी के लिए हाँ कर देता है। तो वहीं दूसरी ओर चिंकी chidiya भी शादी की सारी तैयारियाँ कर लेती है। कालू कौआ चिंकी chidiya को भी नहीं छोड़ना चाहता था, इसलिए वे रिंकी chidiya से शादी करने के बाद चिंकी chidiya से शादी कर लेता है और उसे अलग घर में रखता है। कालू, मेरी जब से शादी हुई है मैं इसी घर में हूँ, तुम मुझे अपने घर कब ले जाओगे? आखिर तुम्हारी माँ कब मानेगी? अगर माँ जी नहीं मानी थी तो तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी चाहिए थी।
चिंकी, अगर मैं तुमसे शादी नहीं करता तो तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी कहीं और करवा देते और मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकता। मैंने कहा था ना, थोड़ा समय दो, माँ भी मान जाएगी।
कालू कौआ कभी भी चिंकी chidiya को सच नहीं बता पाता कि उसकी माँ ने ज़बरदस्ती उसकी शादी रिंकी chidiya से करवा दी, पर बेचारा कालू कौआ करता भी क्या? वे अपनी दोनों पत्नियों का अच्छे से ख्याल रखता है। समय यूँ ही गुजरता है और एक दिन कालू कौआ की गाड़ी से पिंकी chidiya का एक्सीडेंट हो जाता है। कालू कौआ उसकी जान बचाने के लिए उसे हॉस्पिटल ले जाता है, पर पिंकी chidiya का नशेड़ी बाप कालू कौए के पीछे पड़ जाता है। बदतमीज पक्षी, तूने मेरी बेटी का एक्सीडेंट कर दिया। उसके दोनों पंख टूट चुके हैं, अब वह कभी उड़ नहीं सकती। अब बताओ उससे शादी कौन करेगा?
पर उड़ने की क्या ज़रूरत है? अब हम पक्षियों ने भी गाड़ी ले ली है, आपकी बेटी गाड़ी भी तो चला सकती है।
नलायक पक्षी, गाड़ी चलाने के लिए तो पंख होने चाहिए ना। तूने तो उसके पंख तोड़ दिए। अब तुझे मेरी बेटी से शादी करनी होगी। तूने उसकी ज़िंदगी खराब कर दी है, अब तू ही उसकी ज़िंदगी संवारेगा।
अगर तूने मेरी बेटी से शादी नहीं करी
तो मैं तुझे सलाखों के पीछे डलवा दूँगा। चिट्टा अपनी बेटी की शादी ज़बरदस्ती कालू कौए से करवा देता है, बिना उसकी बात सुने। बेचारा कालू कौआ एक और शादी में फंस जाता है। ना चाहते हुए भी कालू कौआ की तीन शादी हो जाती है और वे अपनी तीन बीवियों की ज़िम्मेदारी उठाता है। समय यूँ ही बीतता है और एक दिन कबूतरी को पता चल जाता है कि उसके बेटे ने दो और शादी कर रखी है। बेशरम बेहया, हमारी सात पीढ़ियों ने किसी ने दो शादी नहीं की और तूने तीन शादी कर ली। अगर रिंकी को पता चल गया तो वह बेचारी जीते जी मर जाएगी।
पर माँ, मैं तो एक ही शादी करना चाहता था। मेरी कुंडली में ही दोष है तीन शादी का, इसलिए मेरी तीन शादी हो गई है। एक बार आप मेरी पूरी बात तो सुन लो। अगर आप इसी तरह चिल्लाती रही तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी।
कालू को अपनी माँ को शांत करने की काफ़ी कोशिश करता है, पर कबूतरी का बीपी इतना बढ़ जाता है कि वहीं पर वो अपना दम तोड़ देती है। कालू को अपनी माँ को नहीं बचा पाता, पर अपनी सच्चाई को छुपा लेता है। समय यूँ ही बीतता है और एक दिन कालू कौए की तबीयत अचानक से खराब हो जाती है और जब वह हॉस्पिटल में अपना चेकअप करवाता है तो कालू कौए को पता चलता है कि उसे ब्रेन ट्यूमर है और उसके पास कुछ ही समय बचा है।
माँ देखो, तुम्हें बीपी की बीमारी थी और मुझे ब्रेन ट्यूमर है। अब मैं एक बीमार पति अपनी तीन बीवियों का खर्चा कैसे उठाऊँगा? और अगर उन तीनों को पता चल गया कि मैंने तीन शादियाँ की हैं, तो वह तीनों अपने बीमार पति को छोड़कर चली जाएँगी। माँ, लगता है मेरा भी तुम्हारे पास आने का समय हो रहा है।
कालू को अपनी बीमारी अपनी तीनों बीवी से छुपाने की कोशिश करता है, पर उसकी ये बीमारी ज़्यादा दिन तक नहीं छुप पाती। ऐसे ही एक दिन कालू कौआ चिंकी chidiya के साथ खाना खा रहा होता है, तभी उसे अचानक से चक्कर आते हैं और वे बेहोश हो जाता है। चिंकी chidiya जब कालू कौए को हॉस्पिटल ले जाती है तो चिंकी chidiya को पता चलता है कि उसका पति बीमार है। कालू, तुम बीमार हो, तुमने मुझे बताया भी नहीं, आखिर क्यों? क्या मैं तुम्हारी पत्नी नहीं हूँ?
चिंकी, तुम मेरी पत्नी ही नहीं, मेरा प्यार भी हो, इसलिए मैं तुम्हें कुछ नहीं बता रहा था। अगर तुम्हें सच्चाई बता देता तो तुम मुझसे पहले ही मर जाती और मैं अपनी आंखों के सामने तुम्हें अपनी माँ की तरह मरते हुए नहीं देख सकता। मेरे पास अब कम ही दिन बचे हुए हैं, इसलिए अपने इस बीमार पति को खुश रखने की कोशिश करो।
कालू कौआ चिंकी chidiya को तो समझा लेता है, पर समय के साथ कालू कौआ की बीमारी के बारे में उसके दोनों बीवियां रिंकी chidiya और पिंकी chidiya को भी पता चल जाता है। कालू जी, आपको इतनी बड़ी बीमारी है, आप बस कुछ ही दिन के मेहमान हैं, फिर भी इतना काम करते हैं। आपने क्यों नहीं बताया कि आप इतने बीमार हैं?
क्या बताता कि मैं मरने वाला हूँ, मुझे तुम्हारी जरूरत है। क्या फर्क पड़ता, बता भी देता, मरना तो मुझे फिर भी है। माँ की बहुत याद आ रही है, अब मेरा समय हो रहा है माँ के पास जाने का।
बीमार कालू को अपनी बीमारी के बारे में किसी को नहीं बताता और ना ही अपनी सच्चाई किसी को पता चलने देता है। पर कालू कौआ के मरने के बाद जब उसकी प्रॉपर्टी उसकी तीनों बीवियों के नाम बराबर हिस्सों में बंटती है तो मरने के बाद कालू कौआ का ये राज भी खुल जाता है। पर ये राज खुलने के बाद भी उसकी तीनों बीवियां उससे नफरत नहीं करती, क्योंकि उन तीनों बीवियों को समझ आता है कि किन हालातों में कालू कौए ने तीन शादी।